For every x belongs to r के लिए, ठीके, अब हम ये बात के सकते हैं, थोड़ा सा अगर आपके दिमाग में बेट गया हो, तो 0 से बड़ा या बराबर होगा, तो पक्की बात infinite से तो ये कम ही होगा, ठीके, अब हमारे इसके अंदर इस function को set करीए आप, कुछ ने करना, ये वाला minus में हैं, तो अपने को इसको minus में बनाना पड़ेगा, ये देखी है, एक minus तो इसको minus कर दिया, जैसे इसको minus करेंगे, तो क्या होगा, सब ये सारे symbol उल्टे हो जाएंगे, ये आपको पता है, ठीके, अब मैं इसमें क्या करूँ, थोड़ा इसको सही लिख दूँ, ये आपके minus infinitive से तो और 0 से बड़ाबर less than हो जाएगा, या equal भी हो जाएगा है, बस हमारा काम हो गया, देखिए, अब इसके अंदर यह एक minus कर रखा है, तो आप इस सभी के अंदर एक minus कर ले, 1 minus x minus 2, और 1 minus 0, तो ये तो आपके क्या हैगा, minus infinite, और ये आपके क्या बनगे, आपका original function, ठीक है, जिसको अपन y कहते हैं, ये, तो आप देख लो, कि हमारे ये infinity, और ये y, this one, यानि कि आपके y belongs to क्या आगया, minus infinity, 1, 1 तो आपके equal है, और infinite नहीं है, तो आप देख लो, कौनसा option correct है, c वाला, है ना, तो ये ऐसे question को अपन ऐसे भी कर सकते हैं, next question है, ये कह रहा है, कि अगर आपके, दे रखा है, कि a plus b equal to pi by 4, then, बहुत ही अच्छा question है ध्यान देना, ये, तो ये पूछ रहा है, then, 1 plus 10a into 1 plus 10b की value क्या होगी है, ठीक है, option दे रखा है, इसके अंदर, 2, b, 1, c, minus 1, और d, minus 2, ये आपके पास option है, देखिए, ऐसे question जब करें, तो थोड़ा सा हमें logic लगाना पड़ेगा, a plus b equal to pi by 4 है, तो आपने एक काम करें, इसके दोनों तरफ पंट 10 ले लेते हैं, तो ये क्या बन जाएगा, 10 a plus b equal to 10 pi by 4, तो ये बन जाएगा आपके, 10 a plus 10 b upon 1 minus 10 a, 10 b equal to 1, अब इसको आप state कर लें, state कैसे करेंगे, 10 a plus 10 b equal to, इसको उधर multiply कर लें, तो 1 minus 10 a, 10 b हो जाएगा, अब इसको थोड़ा सा एक काम करें अपन, इसके अंदर 10 a plus 10 b, और इसको तो मैं इधर ले आता हूँ, 10 a, 10 b equal to 1, मैं इसके अंदर एक काम करता हूँ, दोनों तरफ एक एक जोड़ देता हूँ, ऐसा करते ही, इधर की जो factor आएंगे, वो आजाएंगे आपके, 1 plus 10 a, और 1 plus 10 b, 2, देख लीजी हमारे 1 plus 10 10 b की value के आगई, 2, तो यह इस तरीके से आपका इसके अंदर भी option a वाला correct हो जाएगा, ऐसे question अपने को ठीक से देख लेने हैं, next जो question है, देखें यह भी एक बहुत ही अच्छा question लेके आया हूं है, question है, if fx equal to बहुत ही प्यारा question है, आप जाँ से देखलना, pi square और यह बड़ा bracket plus sin minus pi square और इसके बाहर x, जहाँ x क्या है, greatest common integer ठीक है, तो यह कह रहा है, कि कौन सा correct होगा, पहला option इसने दिया है, f pi by 2 equal to 1 दूसरा दे रहा है, f प्यार कि प्यार कि बुदू है,